करना विपक्ष को इगनोर करना ये कोई नई बात नहीं है आठ साल मैं भी इस सब देश की सबसे बड़ी तंजाइब का मेंबर रहा हूं बहुत बार हमने भी वो जेला है कि विपक्ष के होते हुए उसकी बात नहीं माननी और शोर शराबे में बिल पास करवा ले ने हाँ वा भरी आथी हाँ वालों की जीत हुई हां वालों की जीत हुई हाँ असा है गो हम भी बहुत बार चिलाटे थे सब्सक्राइब है वोट व तो जब ये Bahnी कि डेमोक्रेृसी के मंदिर को ऐसे जला रहा है odd थे कि नफर्थ की राजनिती देश के लिए घातक सिद्ध होगी आज मनिपूर में हो रहा है इनकी नफर्थ की राजनिती का वो नतीजा है मनिपूर में हो और शायद आपको भी नहीं पता होगा मनिपूर का राजयेपल को में आपका पता होगा मंगाल का भी पता होगा हमें तुम्हारा बजट सेशन नहीं होने दूगा तुम्हारा ये बिल नहीं मैं पास करूँगा इस पर सहीं नहीं करूगा तो अब राजयपाल कहां क्या कर रहा है वहां तो केंदर की तरफ से एक प्रतीनदी है वहां पी उसने लोग एंड आउटर बताना होता है तो हमारे तो य दिन मनिपूर का मां बोला परदान मंत्री जी ने उसमें भी दो तिन स्टेट और डाल दी है तो यहां से यह पता चलता है कि यह लोग नफरत की राजनीती करते हैं जिसको लोग पसांदी नहीं करते हैं और मनिपूर में राश्टपति शाशन है जो है वह लगा देना चाह अगर सुप्रीम कोट सु मोटर ले रहे हैं तो राश्टपति जी को भी आ रहा है कि सु मोटर लेना चाहिए कि जी देश के हलाग जो है मनिपूर में अभी तो पीडियो एक ही निकला अभी इंटरनेट बैन है पता नहीं क्या-क्या हो रहा है वहां किसी को जाने नहीं दे तो जब मनिपूर में यह हो रहा था तब परतान मंत्री जी जपान, UAE अमरीका के बारे पर तो संजी सिंग जी चुने हुए हमारे राज्य सभा के मेंबर है जब हमें कोई मौका नहीं मिलता तो ही हम अपनी कुर्शी से उठके बैल में जाते है ना वरना हम को बैल में जाने का शौक थोड़ी है जब जब मौका प्रपर नहीं मिलता तो फिर थोड़ा इसका मतले यह थोड़ी है कि आप चलो जी आपको पूरे सत्र के लिए कि सस्पेंड के जाते हैं राहुल गांजी को एक गुजरात की छोटी सी कोट ने फैसल ले लिए अच्छे लोगी आप एमपी नहीं रहोगी है मैं तो कहता हूँ अगर ऐसी करना है 28 राजेपाल हैं 39 में मोटी जी तीस में हमश्या है 30 आदमी चला लें देश को मुख्यमत्रियों कि अगर चलने ही नहीं राजेपाल उनके सर पे बिठा रखे हैं कोई आप विल पास नहीं करते विधान सभा में पास हुआ हुआ कोई आप खेरे हो कि मैं साइन नहीं करूंगा इस पर तो फिर किस काहे के लिए एलेक्शन करवा रहे हैं अठाइस राजिपाल उनक्तिस मोदी जी और आमिशा तीस हो गए तीस लोग चला लें देश को क्यों हजारों कुर्ट रुट रुट यह लोगा इलेक्शन पर कर्चा जाएं तो यह टिक्टेटर शिया नहीं चलेगी ताना शाही नहीं चलेगे में आज शबवी जो देश को प्यार करने वाले सांसद हैं चयाए वो लोग सबस हैं चया राग सबस हैं वो संजें उसन्हीं के साथ हैं वो लोग्तंतर के साथ हैं वो सविधान के साथ है, अब सविधान सुब्रिम कोर्ट की बात नहीं मान रहे हैं, 5-0 से एक फैसला हुआ, ओडिनेंस बिल्ली के ओडिनेंस का, पांच जीरो से, उसके कि खिलाफ ले आए हैं नहीं, हम यह भी नहीं मानती, तो किसकी मानोगे तो यह नहीं, हर महीने मन की बा गहीन अध़ैने के कि या राजा को जीटके आगी चलाए इसी लिए वह कात क्षावत बनी थी जो जीता वो इसकंद्र लेकिन वह से अध़ने यह बोल गया था कि वापस जाने लगदा जब बापस जाने लगा जो राजाओं को जीटके आया था है लोग पंतर हैं जीत के आजाएं अपना प्रोग्राम रख लें तो लोग पताएंगा जीत के हम जीद के लिए से पंजाम के बहुत बदा है यहां भी कहते हैं इस वह इतनी पार दिल्ली में तिली में इस वार सिर्फ जाम ना पार और तो है निकुछ नहीं तो इनके कहने से देश थोड़ी चलेगे जिए 140 कुर जंता का देश है देश पक्त लोगों का देश है शहीदों का देश है हमारे बुजर्गों ने हमारे पुर्खों ने कुर्भानिया दिए सार नोकॉणस मोशन का नोटिस लाया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ लोकसभा में क्या बोलेंगे सार डिबेट चलेगी जो भी सांसद हैं वो अपने-पनी स्टेट का भी बोलेंगे कि नोकॉणस मोशन किसी एक भीशेपिति ने रहा जब कि देश के लोगों को confidence नहीं रहा कि क्या होने वाला है कब हो जाएगा कब कॉन सी रेल बेच दी जाएगी कॉन सी भेल बेच दी जाएगी तेल बेच दिया जाएगा एरपोर बेच दिया जाएंगे ये बना ली नहीं तो अभी तीन दिन की बार सिप पानी आ गया से यह जो इदर बनी है 1927 में बनी हुई है यह जो साल बाद जो चुना है न वह पकट बनानी शुरू करते हैं अभी सॉ साल हुए इसको इदर अभी जुरू नहीं होई महुरत भी निकला इस बुठनों तक पानी आगया यहीं से पता चलता है चुना इदर लगाया है चुना इदर भी लगाया है लेकिन इदर है